Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
दोस्तों, यूट्यूब चैनल Education Hub में आपका स्वागत है। फिजिक्स का टॉपिक है प्रकाश का परावर्तन, यानी Reflection of Light, यानी प्रकाश का परावर्तन। तो प्रकाश का परावर्तन कहते किसको हैं, रिफ्लेक्शन किसको कहते हैं, आइए हम जानते हैं। जब प्रकाश की किरणें किसी चिकनी सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट आए तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। कहने का मतलब है कि प्रकाश जो है, जैसे ये, ये प्रकाश की किरण है, इस चिकनी सतह से टकराती है और चिकनी सतह टकराने के बाद फिर पुनः उसी माध्यम में, फिर उसी माध्यम में, जैसे ये मीडियम है, फिर उसी मीडियम में, उसी माध्यम में लौट आए, जैसे उसी माध्यम में लौट आए, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, परावर्तन कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, परावर्तन कहते हैं। ठीक है, आइए फिर से देखते हैं। जब प्रकाश की किरणें किसी चिकनी सतह से टकराकर, ये प्रकाश की किरण है, चिकनी सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में, ये एक माध्यम है, वापस उसी माध्यम में लौट जाए तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। यानी उसे ही क्या कहते हैं हम लोग, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। और प्रकाश का परावर्तन को हम नियमित परावर्तन भी कह सकते हैं, यानी रेगुलर रिफ्लेक्शन भी हम लोग कह सकते हैं। ठीक है, रेगुलर रिफ्लेक्शन कहने का मतलब हुआ यानी कि प्रकाश की किरण एक और आया, मान के चलते हैं, फिर एक और है, तीन light है और तीनों light क्या है, पैरेलल, तीनों light क्या है, पैरेलल है, और पुनः उसी माध्यम में पैरेलल लौट जाती है, पुनः उसी माध्यम में पैरेलल लौट जाती है, इसी को हम लोग कहते हैं नियमित रिफ्लेक्शन। ठीक है, देखते हैं, ये इंसिडेंट रे होता है, यानी ये इंसिडेंट रे होता है, ये आपतित किरण होता है, ये आपतित किरण होता है और ये नॉर्मल यानी अभिलंब होता है। इसके बारे में भी डिटेल से पढ़ेंगे। ये नॉर्मल यानी अभिलंब होता है, रिफ्लेक्टेड रे यानी परावर्तित किरण होता है। ये क्या होता है? रिफ्लेक्टेड रे यानी परावर्तित किरण होता है। और ये जो एंगल है, इस एंगल को कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी आपतन कोण, और इस एंगल को कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन यानी परावर्तन कोण। इस एंगल को हम लोग आई कहेंगे और इस एंगल को क्या कहेंगे? आर कहेंगे। अब देखते हैं स्पेकुलर रिफ्लेक्शन, इसी को हम लोग कहते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन भी कहते हैं, ठीक है, जिसको हम नियमित परावर्तन कहते हैं, जिसको हम नियमित परावर्तन कहते हैं। और बताए थे कि पैरेलल में आएगी और पैरेलल में ही जाएगी, उसे कहते हैं हम लोग नियमित परावर्तन यानी रेगुलर रिफ्लेक्शन, स्पेकुलर रिफ्लेक्शन। यही आपका रेगुलर रिफ्लेक्शन का फिगर है। यहाँ पे है डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, यानी light तो आई है पैरेलल, लेकिन फिर खुदरी सतह से टकराकर पैरेलल नहीं गई, खुदरी सतह से टकराकर फिर पैरेलल नहीं गई उसी माध्यम में, इसलिए हम इसको कहते हैं डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, अनियमित रिफ्लेक्शन। यानी इसको हम अनियमित रिफ्लेक्शन कहते हैं और इसको हम क्या कहते हैं? नियमित रिफ्लेक्शन कहते हैं। नियमित इसलिए कहते हैं कि पैरेलल आई और पैरेलल गई, लेकिन अनियमित रिफ्लेक्शन में, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन में light तो पैरेलल आई लेकिन पैरेलल नहीं गई, इसलिए इसको हम अनियमित कहते हैं और इसको नियमित कहते हैं। आई, आई क्या होता है? ये बताए थे कि ये आई है और ये आई इंसिडेंट एंगल होता है यानी आपतन कोण होता है, और ये क्या होता है? आर होता है, जिसको आप कह सकते हैं रिफ्लेक्टेड एंगल यानी परावर्तन कोण।
इसको देखेंगे आई बराबर आर. आपतित किरण, आपतित किरण किसे कहते हैं? क्वेश्चन है आपतित किरण किसे कहते हैं, यानी आने वाली किरण। किसी सतह पर पड़ने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। क्या है? किसी सतह पर पड़ने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। और आपतित किरण है कौन? आइए फिगर से हम लोग समझते हैं कि आपतित किरण कौन है। यही है आपतित किरण, यही क्या है? आपतित किरण है। यानी किसी सतह पर पड़ने वाली किरण को ही हम लोग क्या कहते हैं? आपतित किरण कहते हैं। किसी सतह पर पड़ने वाली किरण को ही आपतित किरण कहते हैं। ठीक। आपतन बिंदु, नेक्स्ट पॉइंट है आपतन बिंदु। जिस बिंदु पर आपतित किरण सतह से टकराती है, यानी आपतित किरण जो, जैसे यहाँ पर हम देखे हैं किसी सतह पर पड़ने वाली किरण, यानी किसी सतह पर जो किरण पड़ती है वो जिस बिंदु पर पड़ती है, जिस बिंदु से टकराती है, उस बिंदु को ही हम लोग आपतन बिंदु कहते हैं। आपतन बिंदु किसे कहते हैं? जिस बिंदु पर आपतित किरण सतह से टकराती है उसे आपतन बिंदु कहते हैं। आइए इसको भी फिगर से देखते हैं। ये आपतित किरण है, ये आपतित किरण है, और ये किस बिंदु पर, किस सतह पर टकराती है? इस सतह पर टकराती है। और जिस बिंदु पर टकराती है इसी बिंदु पर टकराई है, ये बिंदु है, ये इस बिंदु को ही हम लोग क्या कहेंगे? आपतन बिंदु कहेंगे। इसी बिंदु को हम लोग क्या कहेंगे? आपतन बिंदु कहेंगे। परावर्तित किरण, परावर्तित किरण किसे कहते हैं? जिस माध्यम से चलकर आपतित किरण सतह पर आती है, यानी आपतित किरण, जैसे हमें देखें कि आपतित किरण ऐसे आई, जिस माध्यम से चलकर आपतित किरण सतह पर आती है उसी माध्यम में लौट गई किरण को, तो उसी माध्यम में जो ये किरण जो लौटती है, ये किरण, इसी किरण को हम लोग क्या कहते हैं? परावर्तित किरण कहते हैं। यानी इसको हम आपतित किरण कहते हैं और इसको हम परावर्तित किरण कहते हैं। इस किरण को हम आपतित कहते हैं, इस किरण को आने वाली किरण कहते हैं और इस किरण को जाने वाली किरण कहते हैं। आने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं और जाने वाली किरण को परावर्तित किरण कहते हैं।
अभिलंब देखते हैं। अभिलंब देखें, ऐसे था। आपतित किरण जिस बिंदु पर पड़ती है तो यही है आपतित किरण, यही है आपतित किरण। तो आपतित किरण किस बिंदु पर पड़ती है? यहाँ पर पड़ती है, ये बिंदु है, इस बिंदु पर पड़ती है। उस बिंदु पर, यानी आपतित किरण जो है इस बिंदु पर पड़ती है, यही बिंदु है, यही बिंदु है, आपतित किरण इस बिंदु पर पड़ती है। उस बिंदु पर खींचे हुए लंब को, यानी इस बिंदु पर, जैसे देखते हैं दूसरा फिगर में, ये आपतित किरण जिस बिंदु पर पड़ती है, जैसे ये है आपतित किरण इस बिंदु पर पड़ी, इस बिंदु पर, यानी उस बिंदु पर खींचे हुए लंब, तो इस पर एक लंब खींच देते हैं, इस पर एक लंब खींच देते हैं, खींचे हुए लंब को उस बिंदु पर अभिलंब कहते हैं, यानी इसी को हम लोग क्या कहते हैं, अभिलंब कहते हैं, और इसको हम नॉर्मल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नॉर्मल भी कहते हैं। आपतन कोण, एक होता है आपतन कोण, एक होता है परावर्तन कोण। तो आपतन कोण किसको कहते हैं, परावर्तन कोण किसको कहते हैं, आइए फिगर के माध्यम से हम समझते हैं। ये आई है और ये आर है, ये क्या है, आई है और ये आर है। यानी आपतित किरण आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब से, यानी आपतित किरण, ये आपतित किरण है, ये क्या है, ये आपतित किरण है, और आपतन बिंदु पर, अभी तुरंत बताएँ कि आपतन बिंदु कौन होगा, इस पॉइंट पर जो नॉर्मल खींचते हैं, अभिलंब खींचते हैं, इस पॉइंट को ही हम लोग आपतन बिंदु कहते हैं। इस पॉइंट को आपतित किरण आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब से, यानी फिर से एक फिगर बनाते हैं, ये क्या हो गया, आई, ये हो जाएगा आई से जो कोण बनाती है उसे आपतन कोण कहते हैं। यानी आपतित किरण, ये आपतित किरण है, ये क्या है, आपतित किरण है, आने वाली किरण है, आपतित किरण है। आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब, तो ये आपतन बिंदु है और ये आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तो यही है। इसके साथ जो कोण बनाती है, ये जो कोण बनाती है, ये कोण आई, इसी को हम लोग कहते हैं आपतन कोण। ठीक है, उसके बाद है परावर्तन कोण। तो परावर्तन कोण किसको कहते हैं? परावर्तित किरण, यानी ये आने वाली किरण और ये जाने वाली किरण। तो आने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं और जाने वाली किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। तो ये परावर्तित किरण जो है आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब, तो आपतन बिंदु तो यही है और अभिलंब तो यही है, इसके साथ जो कोण बनाती है, यानी कि ये परावर्तित किरण है और ये बिंदु आपतन बिंदु है, इस आपतन बिंदु पर अभिलंब खींचा गया है। तो कहता है परावर्तित किरण, ठीक है, परावर्तित किरण, ये परावर्तित किरण है, आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब, यहाँ से देखना है, आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब, तो ये आपतन बिंदु है, इस पर खींची गई अभिलंब ये है, से जो कोण बनाती है, यानी इससे जो कोण बनाती है यही कोण बना, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, परावर्तन कोण कहते हैं, और परावर्तन कोण को आर से डिनोट करते हैं। ठीक है, प्रकाश के परावर्तन के नियम, law of reflection of light, प्रकाश के परावर्तन के नियम। तो प्रकाश के परावर्तन को जो नियम होते हैं वो दो नियम होते हैं। प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं? दो नियम होते हैं। आइए फिगर के माध्यम से समझते हैं। दोस्तों अगर फिगर के माध्यम से समझे कुछ ज़्यादा ही समझ में आता है। तो ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, और ये अभिलंब है, और ये आई है, और ये आर है। ठीक है, तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। पहला नियम क्या है? आपतित किरण, यानी यही किरण हुआ आपतित किरण, आने वाली किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण यानी जाने वाली किरण, ये परावर्तित किरण है, ये जाने वाली किरण है, परावर्तित किरण, ये हो गया आपतित किरण, ये हो गया परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु, और ये क्या हो गया? आपतन बिंदु। तो आपतन बिंदु बताए थे किसको कहते हैं, यानी आपतित किरण जिस बिंदु पर पड़ती है उस बिंदु को ही हम लोग क्या कहते हैं? आपतन बिंदु कहते हैं। ये तीनों यानी आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, यानी ये जो खींचा गया अभिलंब है आपतन बिंदु पर, ये तीन लाइन हो गया आपका। एक हो गया आपका आपतित किरण, एक हो गया परावर्तित किरण और एक हो गया अभिलंब। अभिलंब जो खींचते हैं किस पॉइंट पर खींचते हैं? आपतन बिंदु पर खींचते हैं, इसी को कहते हैं आपतन बिंदु, यानी जिस पॉइंट पे आपतित किरण पड़ती है।
तीनों एक ही समतल में होते हैं। तो एक ही समतल में, जैसे ये समतल है, तीनों एक ही समतल में होते हैं, यानी आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही समतल में होते हैं। ये पहला नियम था। दूसरा नियम देखते हैं, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, यानी आपतन कोण आई, परावर्तन कोण आर, ये दोनों एंगल क्या होता है, बराबर होता है। यानी ये जितना एंगल होगा उतने एंगल क्या होगा, ये होगा। यानी ये आई एंगल है यानी आपतन कोण, ये आर एंगल है यानी परावर्तन कोण, दोनों एंगल क्या होगा, ये बराबर होगा। ठीक है, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बहुत स्टूडेंट के पास पहुँचे, इसको देखे और फिर, फिर इससे जो रिलेटेड ऑब्जेक्टिव होगा वो ऑब्जेक्टिव फिर हम आपके वीडियो के माध्यम से आपके तक पहुंचाने का कोशिश करेंगे। फ़िलहाल इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस थ्योरी को आप याद करें, समझें, ताकि हम जो वीडियो डालेंगे ऑब्जेक्टिव का, उस ऑब्जेक्टिव को आप बना सके और बहुत सा एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं उससे आप सॉल्व कर सके। धन्यवाद।